Taarak Mehta ka ultah chashma। ये शो लोगों को हंसाने के लिए तो सालों से जाना ही जाता है, लेकिन साथ ही अब अपनी कंट्रोवर्सीज के लिए भी बहुत फेमस हो चुका है। पिछले कुछ टाइम में कई पुराने एक्टर्स ने शो को टाटा बाय बाय कर दिया है और मोस्टली एक्टर्स के जाने के पीछे का रीजन कोई खुशी का रीजन नहीं था। शो के मेकर असीत मोदी पर कई तरह के आरोप भी लगाए गए हैं, लेकिन एक खबर ने सभी फैंस को काफी एक्साइटेड कर दिया था और वो थी दयाबेन की शो में वापसी की खबर। दिशा वकानी का अपना जबरदस्त फैन बेस रहा है और फैंस बहुत लंबे टाइम से दिशा की शो में वापसी का वेट भी कर रहे थे। मैटरनिटी लीव में दिशा ऐसी गई कि शो में वापस ही नहीं आई, लेकिन कुछ टाइम पहले मेकर्स ने अनाउंसमेंट जरूर कर दी थी कि दिशा यानी कि हमारी दयाबेन की शो में वापसी होगी। दयाबेन की वापसी की खबर ने फैंस को काफी खुश कर दिया था, लेकिन अब उनकी खुशी पर एक बार फिर से पानी फिर गया है। दरअसल शो के कई एपिसोड्स में दयाबेन की वापसी का प्लॉट भी चलाया जा रहा था। कई एपिसोड्स में दयाबेन के स्वागत की तैयारियों की भी झलक दिखाई गई, लेकिन अब शो के नए प्रोमो में दिखाया गया है कि दयाबेन किसी वजह से नहीं आ पा रही हैं। प्रोमो में दिखाया गया है दयाबेन के ना आने की खबर से गोकुलधाम सोसाइटी के सभी लोग गुस्सा हो गए हैं, लेकिन सच तो ये है कि उनसे ज्यादा गुस्सा इस टाइम दयाबेन के सभी फैंस हैं और वो इतने ज्यादा गुस्सा है कि उन्होंने शो को बॉयकॉट करने का भी फैसला कर लिया है। सोशल मीडिया पर इस टाइम हलचल मच गई है। हर जगह फैंस taarak mehta ka ultah chashma को बॉयकॉट करने में लग गए हैं। किसी ने सोशल मीडिया पर कमेंट करके लिखा है, असीत कुमार मोदी अपने व्यूअर्स का दिल तोड़कर आप खुश होंगे और अब नया एपिसोड देखने की कोई वजह नहीं है। हम समझते हैं कि आप क्या करना चाहते हैं, शर्म आनी चाहिए आपको। हैशटैग boycott T M K O C। तो आगे किसी ने लिखा, हो गए खुश फैंस का दिल तोड़कर, बस अब नहीं, बंद करो, boycott T M K O C। ऐसे ही और किसी फैन ने भी लिखा, Daya and Jetha boycott Taarak Mehta, कुछ लिखने का मन ही नहीं कर रहा है, बस दिल तोड़ दिया। ओवरऑल लगता है कि अब मेकर्स को अपनी ये हरकत काफी भारी पड़ने वाली है। मेकर्स अपनी बात से एक बार फिर से पलट जो चुके हैं और ऐसे में व्यूअर्स को रोक पाना उनके लिए काफी मुश्किल भी होगा। खैर, जो हालात है उससे लगता तो नहीं है कि दिशा शो में वापसी करना भी चाहती है, लेकिन अब आपको क्या लगता है, क्या ये मेकर्स ने जानबूझकर किया है ताकि फैंस की एक्साइटमेंट बनी रहे, या फिर इसके पीछे कोई और वजह हो सकती है? आप फिलहाल कॉमेंट्स में अपने व्यूज हमें जरूर बताइएगा और इसी तरह से देखते रहिए ENT LIVE।